सही है। अब मैं फिर शुरू करता हूं अपना आज का लेक्चर। आज का लेक्चर जो है, तो एक बार फिर से मैं विकास भारद्वाज आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग रेल सुरक्षा बल नियम के आगे के नियम के बारे में देखेंगे और आज हम दो अध्याय को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर चैप्टर 9 जो छोटा सा है और चैप्टर 10 उसमें जो 10-11 नियम है उसके बारे में देखेंगे। चैप्टर 10 से सवाल बनते हैं, कहाँ से बनते हैं उसको मैं डिस्कस करूंगा। आपको एक कोटेशन दिख रहा होगा, किसी भी इंसान की इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प उसे भिखारी से राजा बना सकती है। तो आप अपने अंदर इच्छा शक्ति और अपने दृढ़ संकल्प को मजबूत बनाइए। आप अगर इस मजबूती को बना सकते हैं तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। आप एक दिन राजा जरूर बन जाएंगे। चलिए इसी कोट के साथ आगे चलते हैं हम लोग। चैप्टर 9 में जो है वीडियो क्या कहता है, चैप्टर 9 का जो है पार्ट है वो पड़ाव और वास सुविधा, मतलब रुकने और रहने के स्थान के बारे में बताता है। आपको दो पिक्चर दिख रहा होगा, एक हावड़ा की गोलमोहर कॉलोनी है जिसे कि रेलवे कॉलोनी है यहाँ पर, तो आपको या तो रेलवे कॉलोनी में रहने के लिए वास सुविधा मिल सकती है या तो आप फिर बैरक देख सकते हैं, बैरक में आपको रुकने के लिए मिल सकता है, that is पड़ाव हुआ। तो यही है चैप्टर 9। चैप्टर 9 में क्या कहता है, चैप्टर 9 आपको देता है वास और पड़ाव की सुविधा के बारे में बताता है, वास और पड़ाव की सुविधा के बारे में बताता है। और इसमें नियम 118, 19 और 20 महज तीन नियम है। तीनों नियम का डिस्कशन नहीं, सिर्फ उसमें हम लोग नॉर्मल चीजें देखेंगे और ये कॉमन सेंस वाली चीजें हैं। फर्स्ट ये कहता है कि आप नियम 118 बताता है रेसिडेंशियल एकोमोडेशन के बारे में, मतलब निवास स्थान, कहाँ पर निवास स्थान होगा। तो ये कहा गया है उसमें कि जो भी रेल में जो भी RPF में निवास करते हैं उन्हें रेलवे कॉलोनी में जो है स्थान दिया जाएगा। किस लिए? रेसिडेंशियल एकोमोडेशन के लिए, रहने के लिए। वेरी गुड। रेसिडेंशियल जो है एकोमोडेशन के बारे में बताया गया है आपको रूल 118 में। एंड अगला है रूल 119, इसमें लोकेशन और barrack and other accommodation, barrack और अन्य वास सुविधा का अवस्थान, मतलब कि कहाँ पर इसका लोकेशन होगा। तो इसमें यह कहा जाता है कि जो भी बैरक होंगे वो स्टेशन परिसर से जितना नज़दीक से नज़दीक हो सके, ताकि आपको एट रेंडम अगर किसी प्रकार की ज़रूरत पड़े ड्यूटी के लिए तो आपको लाया जा सके, बुलाया जा सके। तो ये यहाँ पर बताता है आपको लोकेशन और barrack and other accommodation, barrack और अन्य वास सुविधा के बारे में बताता है रूल 119। और अंतिम जो रूल है इसका वो है 120। जैसे कहा जाता है कि आप जहां पर भी रहें उसको मेंटेनेंस, उसका मेंटेन करके रखें। जैसे आप अपने घरों में रहते हैं तो आप हर चीज़ को मेंटेन करते होंगे, साफ सफाई से लेकर के सारी चीज़ें। और इसमें क्या है, ये सरकारी मकान है और सरकारी रहने का आवास मिलता है आपको, तो आपको अगर वहाँ से पोस्टिंग हो जाती है तो वैकेंट भी, उसे खाली भी करना पड़ता है। तो वही बताता है नियम 120, maintenance and vacation of accommodation, residential accommodation, निवास स्थान का रखरखाव और उसे खाली कराया जाना। खाली कराने में क्या है, सिंपल है, अगर आपकी पोस्टिंग हो गई है, आप दूसरे जगह पर आप ट्रांसफर हो गए, स्थानांतरित हो गए हैं, तो आपको वहां पर जो है निवास स्थान उपलब्ध कराया जाएगा और उसी निवास स्थान को जो है आप उपयोग में लाएंगे। आप जहां पहले रह रहे थे उन जगहों पर जो है आप उसे छोड़ देंगे और प्रॉपर इंटीमेशन उसका होता है, उस इंटीमेशन के तहत छोड़ देंगे। अगर किसी प्रकार की आपको एक्सटेंशन चाहिए होता है तो सक्षम प्राधिकारी से उसका एक्सटेंशन लिया जाता है और उस एक्सटेंशन पीरियड का आपको जो है किराया भी भरना होता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में वहाँ पर बताया गया है। तो वो है maintenance and vacation of residential accommodation. तो चैप्टर 9 सिंपल था, जिसमें कि पड़ाव और वास की सुविधा के बारे में बताया गया था। उसके बारे में तीन धाराएं थी, उसे हम लोगों ने, सॉरी तीन नियम थे, उन तीनों नियमों को हम लोगों ने देख लिया है। चलिए, अगर यहाँ तक समझ में आ गया हो तो आप फटाफट वाई वाई कमेंट करें ताकि मैं आगे 10वें अध्याय पर जा सकूं। चलिए कमेंट करके फटाफट बताइए अगर आप यहाँ तक समझ गए होंगे। अध्याय 9 पड़ाव और वास की सुविधा, जिसमें तीन धाराएं थी, 18, 19 और 20, 118, 119 और 120, तीन नियम थे। तीनों नियमों को हम लोगों ने देखा। पहले वाले जो है नियम, वेरी गुड वेरी गुड, सबको समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे। तो ये तीन नियम हम लोगों ने देख लिया। चलिए तब हम आगे चलेंगे अब अपने अगले अध्याय जो कि चैप्टर 10 है। फटाफट हम लोग खाली इसको समाप्त करेंगे क्योंकि इन अध्यायों में ज़्यादा कुछ जानने के लिए नहीं है, सब कॉमन सेंस वाली चीज़ें हैं और नॉर्मल जो है चीज़ें बताई गई हैं। सवाल आपका 123 रूल से बनता है और अक्सर वह सवाल जो है हरफन मौला सवाल है, वो मैं बताऊंगा आपको आगे। तो चलते हैं, ये आपका आ गया चैप्टर 10 है, यूनिफॉर्म एंड इक्विपमेंट के बारे में बताया गया होगा। यहाँ देख रहे हैं एक हैंडसम सा पुलिस वाला पूरे वेल यूनिफॉर्म में है, वेल यूनिफॉर्म्ड है, सारी चीज़ें लिया हुआ है। तो ये जो है आपको भी इसी तरीके से यूनिफॉर्म कैसे पहनना है और आपको किन किन इक्विपमेंट को ड्यूटी के लिए आपको दिया जाता है, उन सब चीज़ों के बारे में किसमें नियम 121 से लेकर के नियम 131 तक जो 11 नियम है इसमें बताया गया है। 11 नियम में से 2-3 हार्डली 3 नियम है जिसे हम डिस्कस करेंगे, बाकी का हेडिंग हेडिंग देखेंगे, सवाल वहां से संभवतः नहीं आएंगे, और अगर आ भी जाते हैं तो ये एक्सेप्शनल सवाल माना जाएगा, वैसे आने नहीं चाहिए, मेरा ऐसा मानना है। चलिए, क्योंकि ये जनरल चीजें हैं, इसे बस जानकारी के लिए ही रखना चाहिए। पहला ये बता दिया गया है जनरल इंस्ट्रक्शन, साधारण अनुदेश जो है वो नियम 121 बताता है। अब नियम 121 जो है साधारण अनुदेश किस चीज के बारे में बताएगा, तो जिस चीज का अध्याय है उसी के बारे में बताएगा। तो अध्याय क्या है, यूनिफॉर्म एंड इक्विपमेंट्स के बारे में। तो ये यूनिफॉर्म के बारे में ही जनरल इंस्ट्रक्शंस देता है। कहता है the director general may by order specify from time to time dress and pattern of various types of dresses for member of the force. मतलब मेंबर ऑफ the force के लिए जो है time to time director general के पास ये पावर है कि वो या तो ड्रेस का पैटर्न चेंज कर सकते हैं, जिस भी तरीके से वो रखेंगे, वो निर्दिष्ट करेंगे, वही आपको पहनना होगा। एंड सेकंड कहता है the badges of rank of all members of the force holding their appointment on a regular basis shall be as specified in Schedule 1। जो अनुसूची 8 में जो है रैंक के अनुसार जो बैजेस दिए गए हैं, जैसे सब इंस्पेक्टर को 2 4 स्टार लगाना है, 2 दाहिने कंधे 2 बाएं कंधे पर, तो 2 स्टार वो एलिजिबल है। उसी तरीके से इंस्पेक्टर 3, एएससी जो है विदाउट चिन्ह 3। तो इस तरीके से जो है अनुसूची 8 में भी निर्दिष्ट किया गया है कि आप किस रैंक वाले कौन से बैज धारण करेंगे और उसी अनुसार वो बैज को धारण करेंगे। तो ये जनरल इंस्ट्रक्शंस के बारे में बताया गया है। आगे देखते हैं इसमें क्या बताया गया है। इसमें यह बताया गया है कि providing that the appointing authority while promotion a member of the force under rule 74 may looking to the nature and duration of the appointment allow him to wear the uniform and badges of the rank of that higher appointment। सीधा सा कहा है नियम 74 के अधीन किसी बल सदस्य की पदोन्नति करते समय क्या होगा, नियुक्ति की प्रकृति और कालावधि को देखते हुए उसे उच्चतर नियुक्ति की रैंक की वर्दी या बैज पहनने की अनुज्ञान कर सकेगा। मतलब कि अगर आपका मान लीजिए आपको प्रमोशन दिया गया नियम 74 के तहत नियुक्ति प्राधिकारी देता है, और उसमें यह क्या होगा, समय कहेगा कि आपके पास टाइम पीरियड आप कंप्लीट नहीं कर रहे हैं इस रैंक का, तो उस टाइम पीरियड के लिए आपको विदहोल्ड करके रखेगा, लेकिन जैसे ही आप टाइम पीरियड होता है आप उस रैंक को, उस बैज को हासिल कर लेंगे। एंड 121 क्लॉज 3 कहता है all officers are forbidden to introduce or sanction for experimental of those purpose any unauthorized deviation from the specified pattern of dress, clothing, equipment and badges। मतलब कि सभी प्राधिकारियों को प्रयोग के रूप में अन्य प्रयोजन के लिए पोशाक, कपड़े, उपस्कर और बैज के विनिर्दिष्ट पैटर्न में कोई अप्राधिकृत बदलाव लाने या उसे मंजूर करने से निषिद्ध किया गया है। इसे मंजूर करने का सिर्फ पावर है वो डायरेक्टर जनरल जो अपने महानिदेशक बल के मुखिया हैं, वही वर्दी में किसी भी प्रकार का चेंजेज होगा उसे वो नोटिस करेंगे और वही बदलाव को जारी करेंगे। आप अपने हिसाब से कि यहाँ पर ये चीज़ अच्छा नहीं लग रहा है उसे दूसरे तरीके से आप नहीं कर सकते हैं, आपको इसके लिए निषिद्ध किया गया है। तो ये हम लोगों ने क्या देखा, जनरल इंस्ट्रक्शंस यूनिफॉर्म के बारे में कॉमन सेंस वाली बातें थी, इसमें कुछ याद रखने की चीजें नहीं है कि भाई जो हमारा, अगर आप घर के मालिक हैं और आपका जो डिसीजन होगा वही सभी लोग के लिए मान्य होगा। अगर आपका डिसीजन मान्य नहीं हो रहा है that means कि वो क्या है, अनुशासन का जो है अनुशासनहीनता का प्रतीक है। ठीक इसी प्रकार से हम लोग बल के जो है क्या है, discipline member of the force है, बल के अनुशासित सदस्य हैं, इस कारण से हमें अनुशासन में रहने की चीजें सिखाई गई। एंड दूसरा कहता है, उसके बाद आते हैं 122 नियम में कहता है यूनिफॉर्म एंड प्लेन क्लॉथ्स, वर्दी और सादे कपड़े के बारे में बताया गया कि कहाँ पर वर्दी पहनेंगे और कौन सादे कपड़े पहनेंगे, इसके बारे में यह नियम बताता है। कहता है all members of the force shall be in possession of uniform and shall invariably wear it as hereinafter provide except when specially deployed on plain clothes work. ये कहा गया है कि सभी बल सदस्यों के पास वर्दी होगी। क्या है, सभी बल सदस्यों के साथ पास वर्दी होगी और वे उसे वहां के सिवाय जहां उन्हें सादे कपड़े में काम करने के लिए अभिनियोजित किया गया है, जैसे इनमें इसके पश्चात दिया गया है, वहां सदैव वो पहनेंगे। मतलब कि जब तक आपको आपके सीनियर अथॉरिटी या किसी लीगल अथॉरिटी के द्वारा यह नहीं कहा जाता है कि आप वर्दी के बगैर ड्यूटी करें, तब तक आप उस वर्दी को पहनेंगे जब भी आप कर्तव्य पर जाएंगे। दूसरा कहता है जब आप कर्तव्य पर नहीं रहेंगे तो वर्दी नहीं पहनेंगे, आप पहनेंगे mufti shall be worn when off duty. Mufti dress के बारे में आप जानते होंगे, ड्यूटी पर ना होने पर मुफ्ती पहनी जाएगी। जैसे कि मुफ्ती ड्रेस में आप स्टाफ के लिए जो है उनके लिए खाकी पैंट और वाइट टी शर्ट किया गया है। वहीं जो है सबॉर्डिनेट ऑफिसर और सुपीरियर ऑफिसर के लिए white T shirt and white trousers कहा गया है। तो ये सारी चीजें हैं, जहां जैसे भी हो मुफ्ती ड्रेस में आप रहेंगे, जब ड्यूटी में रहेंगे तभी आप यूनिफॉर्म में रहेंगे। एंड क्लॉज 3 कहता है no superior officer or enrolled member of the force shall appear at any time dressed partially in uniform and partly in plain clothes while on duty. इसी कारण जो है कुछ लोगों को डिफॉल्ट किया जाता है ड्यूटी में, जो चीजें हैं इस कारण यहीं पर बताई गई हैं कि कोई भी जो है सुपीरियर ऑफिसर हो या enrolled member of the force हो, वो आधी वर्दी में नहीं दिखेगा ड्यूटी में। जो है वो या तो आधी यूनिफॉर्म या आधा प्लेन क्लॉथ में कतई नहीं दिखना चाहिए, ये एक अनुशासनहीनता की निशानी है, इनडिसिप्लिनरी कार्यवाही है वो। तो ये चीजें यहीं पर दी गई है। 122 का क्लॉज 3 आप याद रखिए, क्योंकि आप आगे चलेंगे और आप बनेंगे क्या, आप प्राधिकृत अधिकारी बनने वाले हैं इस एग्जाम को पास करने के बाद, तो आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना होगा और डिसिप्लिन को मेंटेन रखने के लिए आपको इन नियमों को जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोगों ने देखा क्या, 122 को देख रहा है, 122 नियम खत्म हो गया। अगर आपको यहाँ तक समझ में आ गया हो तो आप जो है कमेंट करके बताएं। वेरी गुड। 74 में एडहॉक प्रमोशन है, सही बात है, एडहॉक प्रमोशन के बारे में बताया गया है। बहुत अच्छे वर्मा, आप लोगों की तैयारी काफी सुनिश्चित मतलब कि सुनियोजित तरीके से हो गई है। बस आप लोग थोड़ा सा अपने आप को जो है मोरल बूस्टअप रखें, यह कतई ना सोचें कि वैकेंसी आएगी नहीं आएगी, इन चीज़ों के बारे में ना सोचें। सिर्फ आप अपने काम पर ध्यान लगाएं और काम को एकदम एकाग्रचित्त होकर करते रहें। वेरी गुड, सभी लोगों को समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे। सिंपल सिंपल चीजें हैं इस एग्जाम को पास करने के लिए। कोई आपको हाइपोथेटिकल या कुछ क्रिटिकल या कुछ ऐसा नहीं है करना पड़ेगा। एक सिंपल मेथड है, जो मेथड मैंने डिस्क्राइब भी किया है। अगर आप नहीं देखे हैं वो वीडियो तो आप प्लेलिस्ट में जा करके देख लीजिएगा, वीडियोस लिस्ट में, कि कैसे इस एग्जाम को सिंप्लीफाई करके आप आसानी से जो है क्रैक कर सकते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, हम लोगों ने 122 नियम तक देख लिया है। अब हम चलेंगे अगले नियम जो 123 है। बहुत ध्यान से देखिएगा इस नियम को, इस नियम से ही सवाल हर बार लमसम पूछा ही गया है, वो आप जानेंगे, मैं आपको आगे बताऊंगा भी, और जैसे बताऊंगा आपको वो चीजें रिकॉल हो जाएंगी कि हाँ ये सवाल अक्सर पूछा गया है। तो पहला जो है uniform when to be worn, uniform कब पहनी जाएगी, मतलब यूनिफॉर्म पहनने का क्या क्या टाइम होगा। तो कहता है all superior officer and enrolled member of the force shall wear uniform when attending parade. जब आप परेड अटेंड करेंगे, ऑर्डरली रूम को अटेंड करेंगे, कोर्ट ऑफ जस्टिस न्यायालय में करते हैं, ऑफिशियल फ्यूनरल किसी का है तो उसमें आप जाते हैं तो आपको यूनिफॉर्म पहनना है। और वाइल इंस्पेक्टिंग गार्ड, जब गार्ड को इंस्पेक्ट कर रहे हैं, और when an inspecting officer is present in office and on all other occasion when required to do so. कुछ चीजें यहाँ स्पेसिफाइड की गई हैं और कुछ चीजें जो है स्पेसिफाइड नहीं की गई हैं। एक ऐसा वर्ड लिख दिया गया है कि all other occasion when required to do so, मतलब कि वो ऐसे सभी सभी समय पर जब आपको वर्दी पहनने की अपेक्षा की जाती है तो आप वर्दी को पहनेंगे। क्या पहनेंगे? यूनिफॉर्म पहनेंगे। तो ये हम लोगों ने देखा। यहाँ आगे कहता है कि ऑफिशियल्स यूनिफॉर्म और any of its items shall not be worn when off duty. Strictly मना किया गया है कि जब आप ऑफ ड्यूटी होते हैं तो किसी भी प्रकार की वर्दी या उसका कोई भी मद जो है वो नहीं लगाएंगे। या ऐसे हो सकता है कभी आप लोग देखते होंगे कि आप आसानी से बैठे हैं सिविल यूनिफॉर्म में कैप लगा करके, पी कैप लगा करके बहुत लोग फोटो खींचते हैं, अपनी आप फोटो खींचते हैं, उसको रखते हैं। तो वो चीज आप पी कैप लगा करके और सिविल में जैसे जींस पैंट पहने और घूम रहे हैं, नहीं, आप अपने यूनिफॉर्म के साथ ही उसे डेकोरेट करके पहनेंगे, क्योंकि आपको पता है डिसिप्लिन, अनुशासन सबसे पहली चीज होती है फोर्स मेंबर की। आगे यह कहता है provided that there may not be any objection to its use in departmental cultural show. अब ये कहा गया है कि आप मान लीजिए कि पासिंग आउट परेड में गए हैं तो वहां पर डिपार्टमेंटल कल्चरल प्रोग्राम कर रहे हैं, आप कोई दृश्य दिखा रहे हैं जहां पर कि यूनिफॉर्म की आवश्यकता है, तो वहां पर आपत्ति नहीं दी गई है, आप उसे आसानी से पहन करके परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये हम लोगों ने देखा 123 क्लॉज 1। आगे देखेंगे आगे के क्लॉज में क्या बताया गया है। 123 क्लॉज 2 क्या कहता है? 123 क्लॉज 2 कहता है, ये सवाल हरफन मौला है, अभी से लेकर के पीछे मैंने देखा कम से कम 8-9 बार ये सवाल आया है, और कुछ जब से सीबीटी आ गया है तब से क्या है क्वेश्चन पेपर नहीं मिलता है, इसलिए फिलहाल जो भी एग्जाम हुए हैं उनका स्मृति आधारित क्वेश्चन लोग निकालते हैं, लेकिन आप उसे मानिएगा नहीं, क्योंकि स्मृति आधारित में क्या है कि जो जिसको याद रहा वैसे बता दे, वो कोई ऑथेंटिक नहीं माना जाएगा। तो अभी सीबीटी एग्जाम होने के कारण मैं क्वेश्चन पेपर आपको नहीं दिखा पाता हूँ, लेकिन पुराने सवाल जब भी ऑफलाइन एग्जाम हुए हैं ये सवाल पूछा गया है कि किस नियम में यूनिफॉर्म में पान खाना वर्जित किया गया है, ठीक है, या स्मोकिंग वर्जित किया गया है। तो ये यही क्लॉज है 123 का क्लॉज 2 आप याद रखिए। 17 जो 70 रूल का एग्जाम होने वाला है, संभवतः यह VVI लगा लीजिए, यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में छपेगा कि no member of the force shall turn up for his duty unless properly dressed, nor he shall smoke nor chew pan in the open when on duty in uniform. कोई बल सदस्य ड्यूटी पर तब तक नहीं आएगा जब तक कि वह उचित रूप से पोशाक नहीं पहने हुए है। मतलब आप अगर प्रॉपरली ड्रेस्ड नहीं हैं तो आप ड्यूटी पर नहीं आएंगे, और ना ही वर्दी में वर्दी में ड्यूटी पर रहने के समय खुले में कहीं पान या धूम्रपान जो है इन चीजों को आप करेंगे। क्या है ये एक अनुशासनहीनता दिखाता है, साथ ही साथ अच्छा नहीं लगता है। आप अगर किसी पब्लिक प्लेस पर ड्यूटी कर रहे हैं तो एक वेल ड्रेस्ड यूनिफॉर्म वाले बंदे को बहुत अच्छा उनका हाईली एटीट्यूड होता है, उनका वर्किंग स्टाइल अच्छा होता है, उनका कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा होता है। तो इन सब चीज़ों के लिए इन चीज़ों को वर्जित किया गया है और इसे पनिशेबल भी बनाया गया है। अगला कहता है कि 123 clause 3, all superior officers and enrolled member of the force shall wear with all type of uniform engraved name tabs above the right breast pocket in manner that the lower edge of the tab shall be just above the top seam of the pocket flap। इस नियम में यह बताया गया है, आपको अगर पूछा जाए कि नेम प्लेट लगाने की विधि जो है वो किस नियम में वर्णित है, तो 123 के क्लॉज 3 में यह वर्णित है कि आप दाहिने साइड में नेम प्लेट लगाएंगे, दाहिने पॉकेट के ऊपरी हिस्से पर नेम प्लेट का निचला हिस्सा टच होना चाहिए जो पॉकेट का फ्लैप है, और आपका नेम प्लेट का साइज भी दिया हुआ है 8.23 इंटू 0.16 cm का होना चाहिए, और उस पर जो नाम लिखा होगा letter shall be square type up to 14 in number, मतलब कि 14 नंबर तक ही होना चाहिए। तो सवाल ये भी बन सकता है कि नेम प्लेट में कितने नंबर तक का, मतलब कितने लेटर्स अलाउ है, तो 14 लेटर्स जो है वो अलाउ होते हैं 123 के क्लॉज 3 के तहत। जैसे विकास कुमार मिश्रा मैं लिखता हूं तो इसमें 15 लेटर हो जाते हैं, तो मैं अपने नेम प्लेट को विकास.kr.mishra करके लिखता हूं ताकि वो 14 लेटर को डिफाइन करे। तो इन सब चीजों को भी ख्याल रखा जाता है। तो ये हम लोगों ने देखा 123 क्लॉज 3 के बारे में। इसके बाद जो स्लाइड आएगा 123 क्लॉज 4, ये आपका ये सवाल भी आपके एग्जाम में चाहे 72 हो या 70 हो, 123 क्लॉज 4 भी पूछा जा सकता है और 5 भी पूछा जा सकता है। मतलब एक ही नियम से तीन सवाल VVI बन रहे हैं, आप इस नियम को ध्यान से देखिएगा। कहते हैं 123 के क्लॉज 4 में नो अनऑथराइज्ड ऑर्नामेंट और एम्बलम, साइन और mark shall be worn with the uniform. कोई भी अप्राधिकृत अलंकार, जैसे कि मैं यह चैन पहना हूं, ये नहीं अलाउ है। अप्राधिकृत अलंकार या संप्रति कोई निशान जैसे टैटू लगवा लिए, ठीक है, या चिन्ह वर्दी के साथ नहीं पहना जाएगा। दो चीजें हैं, आप कहेंगे कि क्यों नहीं पहनेंगे सर, हम पहन सकते हैं, हम अपना पहनते हैं। तो आपको दोनों चीज बताता हूं, नियम क्यों बनाया गया और उस नियम के पीछे का थीम क्या है।
कि जब भी हम कोई स्पेसिफाइड चीज, मान लीजिए आपके पास कोई टैटू आपने गुदवा रखा है कहीं पर और आप यूनिफॉर्म पहन करके ड्यूटी करते हैं, तो किसी भी प्रकार से बैड एलिमेंट्स, अपना काम क्या है, अपना जो काम है उस काम को बता रहे हैं, आप जानते हैं, लेकिन मैं उसे डिस्क्राइब नहीं करूंगा। आप जिस तरह के काम करते हैं आप पर हमेशा ही बैड एलिमेंट्स का नज़र होता है, तो आपके पास कभी भी कतई ऐसी कोई चिन्ह ना हो, इस कारण से यह नियम बनाया गया है कि आप इस तरह के ऑर्नामेंट्स और इन चीज़ों को ना पहने, क्योंकि आपने फिल्मों में भी देखा होगा बहुत सारे कि कभी कदाल क्या होता है, बचपन में जो है हीरो अपने साथ हुए जाति के लिए कुछ एम्बलम याद रखता है और उस एम्बलम से जब वो बड़ा होता है तो उस विलन को पकड़ लेता है। तो वो सारी चीजें थीम यहाँ पर भी काम करती हैं, इसलिए इस नियम में यह वर्णित किया गया है। साथ ही साथ अगला नियम का क्लॉज जो है 5, वो कहता है वॉच चैन, घड़ी का चैन जो है, trinket, fountain pens etc shall not be worn with uniform so as to be visible। अब क्या है कि आप इन चीजों को पहनिए लेकिन ये विजिबल नहीं होना चाहिए, कहीं से दिखना नहीं चाहिए। क्या कहा गया है, कहीं से दिखना नहीं चाहिए। लेकिन क्या कहा गया है, the wearing of signet ring is however permitted. सिर्फ परमिशन क्या दिया गया है, मान लीजिए कोई मुद्रित अंगूठी है, मुहर वाली कोई अंगूठी है, उस अंगूठी को पहनने से अनुज्ञा है, मतलब उसे पार्शियली कहिए तो परमिट किया गया, परमिसेबल नहीं है, पार्शियली आप उसे पहन सकते हैं। बाकी सारी चीजें जो है प्रोहिबिटेड की गई हैं। अगर आप पेन जो हम लगाते हैं वो दिखना नहीं चाहिए, पेन में हमेशा आप पॉकेट में पेन रखिए लेकिन वो दिखना नहीं चाहिए। ये सारी चीजें नियम आपको सिखाती है और आप इन चीजों को बखूबी पालन भी करते हैं। चलिए आते हैं अगले क्लॉज में जो 123 का 6 है, ये भी इम्पोर्टेंट है, यहाँ से भी सवाल बनेंगे। कहता है sun glasses shall not be worn with uniform. Sun glasses आपको यूनिफॉर्म के साथ नहीं पहनना है। लोग क्या है, दबंग बनने लगते हैं, सलमान खान और अजय देवगन सिंघम, लेकिन यहाँ क्या है, प्रोहिबिटेड है, sun glasses shall not be worn with uniform. आपको उसका कंडीशन बताया गया है, किस कंडीशन में आप सन ग्लासेस पहन सकते हैं, एक्सेप्ट अंडर मेडिकल एडवाइस। अगर आपको मेडिकल एडवाइस दिया गया है तो आप पहनिए। और साथ ही साथ ऑन the following occasion, कुछ ओकेजन है। पहला ओकेजन है ऑन सेरेमोनियल परेड और वाइल ऑन वीआईपी ड्यूटी, ठीक है। वर्दी के साथ धूप का चश्मा निम्नलिखित अवसर पर चिकित्सीय सलाह पर ही पहने जाएंगे। आपको इस जगह पर आप चिकित्सीय सलाह के बाद ही पहन पाएंगे, चाहे कोई सेरेमोनियल परेड में गए हों आप, या किसी वीआईपी ड्यूटी में हो, या क्वार्टर गार्ड पर रहने के समय, या गार्ड निरीक्षण के समय और परेड में हाजिर होने के समय। ये क्या है, हाईली डिसिप्लिन्ड एरिया माना जाता है फोर्स के लिए।
इस जगह पर आप यूनिफॉर्म के साथ सनग्लासेस तभी लगाएंगे जब आपको मेडिकली जो है एडवाइस किया गया है, मेडिकल एडवाइस का आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए। तो ये हम लोगों ने देखा 123 क्लॉज 6 के बारे में। तो 123 नियम जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 70, 72 रूल दोनों में एक सवाल जरूर दिखेंगे। आप इस नियम को फिर से बाद में रिवाइंड करके देखिएगा, सारी चीजें याद करिएगा और आसानी से ये जो है सवाल आपको हल करने में मदद करवाएगी। चलिए देख लिए हैं। अगर यहाँ तक आपको समझ में आ गया है तो एक बार कमेंट करें, कमेंट करें आपको समझ में आ गया हो। माथे पर टीका लगा सकते हैं या नहीं? बिल्कुल नहीं, माथे पर टीका नहीं लगाना है। एक्स्ट्रा ऑर्नामेंट्स नहीं लगाना है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं लगाना है। यूनिफॉर्म आपको सिंपल करना है। मुहर वाली अंगूठी क्या है? मुहर वाली अंगूठी इसलिए अलाउ की गई है। आप मैं इसको अगर टैक्टिकली बताऊं, अकॉर्डिंग टू रूल नहीं, टैक्टिकली इसलिए कहूं कि हर व्यक्ति को बात जो है एक आफ्टर मैरिज वो जो है अपना एक अंगूठी वियर करता है। अगर उसको वियर करना है तो वो पहनेगा, अगर नहीं करना है तो नहीं भी पहन सकता है। ऐसा कंपलसरी नहीं है, उसे बस परमिसेबल बनाया गया है। बहुत अच्छे, यहाँ तक आपको समझ में आ गया है। तो लगता है मेरी मेहनत जो है वो सफल हो रही है, आप सभी चीज समझ पा रहे हैं। चलेंगे हम अब अगले नियम पर। अब नियम में कुछ ज्यादा चीजें नहीं है, सिर्फ आपको हेडिंग हेडिंग और उसके चीजों के बारे में जानना है, ठीक है। तो आइए देखते हैं हम लोग। वेरी गुड, बहुत अच्छे, सभी लोगों को समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे। चलिए वेरी गुड, आगे अब चलेंगे हम, आगे के नियम पर चलेंगे। वो नियम 124 है, growth and dressing of hairs, केश वृद्धि और प्रसाधन के बारे में बताया गया है। मतलब कि अब आप हेयर कट कैसा रखेंगे, आप देख सकते हैं वेल डिसिप्लिन्ड यहाँ पर है। उसी तरीके से आपको इसमें कहा गया है कि growth and dressing of hair कैसे आप रखेंगे। तो इसमें 3 क्लॉजेज हैं, सिर्फ क्लॉजेज आप याद रखिए, सवाल बन जाएंगे क्लॉज से। 124 के 1 में नन सिख पर्सनल के बारे में बताया गया है कि आप जो है पूरी तरीके से बाल को ट्रिम करके रखेंगे।
सेव करके रखेंगे, तो आप सेविंग करके रखेंगे। अगर आप सेव परमिट लेते हैं तभी आप सेव नहीं करेंगे, बाकी आप क्लीन सेव्ड रहेंगे और वेल हेयर कट आपका रहेगा। लेकिन 124 के क्लॉज 2 में सिख पर्सनल के लिए जो है कुछ छूट दी गई है। उनके लिए केस कंघा कमान जो 5 के है कक्का, उन सब चीजों के हिसाब से उनको दिया गया है कि वो पगड़ी पहनेंगे, कैप की जगह पगड़ी पहनते हैं और पगड़ी पर ही एम्बलम का प्रयोग करते हैं। वहीं पर जो है आप वो दाढ़ी भी रखते हैं और सारी चीजें उनको जो मेंटेन करने के लिए दी गई है वो सारी चीज वो सिख पर्सनल करेंगे अपना, कैसे वो हेयर को मेंटेन करेंगे, ड्रेस करेंगे। एंड 124 का क्लॉज 3 है कि अगर फोर्स में कोई महिला कर्मी है, वुमेन पर्सनल है, तो वो अपने कैसे अपने आप को जो है अपने हेयर को ड्रेस करके रखेंगी। तो ये तीन क्लॉजेज हैं, बस आप इन क्लॉजेज को याद रखिए। सवाल सीधा सीधा आएगा कि in which rule described about the growth and dressing of the hair of non Sikh personnel, answer हो जाएगा आपका 124 रूल का क्लॉज 1। तो इस तरीके से ये होगा। एंड रूल 125 बताता है स्केल ऑफ यूनिफॉर्म के बारे में, आपका यूनिफॉर्म का स्केलिंग क्या होगा, कितने कपड़ा आपको दिया जाएगा कि उस पर आप यूनिफॉर्म बनाइए, कैसा यूनिफॉर्म आप करेंगे, फुल हाफ जो भी हो, ये सारी चीजें डिसाइड करता है कौन, तो वही बल के मुखिया हमारे एक ही करता धरता है, वो इन चीजों का डिसाइड करेंगे। और स्केल ऑफ यूनिफॉर्म के बारे में 125 क्लॉज में बताया गया है। चलेंगे हम आगे के नियम पर। आगे का नियम आपको बताता है रूल 126 रिप्लेसमेंट ऑफ यूनिफॉर्म के बारे में, वर्दी के बदले दूसरी वर्दी लेना। अब होता क्या है कि आपके यूनिफॉर्म का एक लिमिट है, टाइम लिमिट है, उस टाइम ड्यूरेशन के बाद वो एक्सपायर हो जाता है, मतलब यूज के लिए नहीं माना जाता। तो आप क्या करेंगे, अपना रिप्लेसमेंट करा लेंगे, वर्दी जो है आपको नई मिल जाएगी सरकार के तरफ से। लेकिन अब क्या है, वर्दी इशू होना बंद हो गया है, आपको उसके बदले में मॉनेटरी बेनिफिट दिया गया है, आप उस अनुसार उसे मेंटेन करते हैं। तो ये रिप्लेसमेंट ऑफ यूनिफॉर्म, वर्दी के बदले दूसरी वर्दी यहाँ पर है। एंड 127 नियम बताता है आपको आर्म्स एंड अकाउंटरमेंट्स, मतलब आयुध और साज सज्जा। आयुध और साज सज्जा क्या है, इसमें कहा गया है कि आपको जो है कम दिन की ड्यूटी है या पेट्रोलिंग ड्यूटी है तो आपको आयुध इशू करके दे दिया जाएगा, लेकिन उसका मेंटेनेंस और उसकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी आप पर होगी। लेकिन उसके अलावा किसी भी समय आपको आयुध और साज सज्जा अपने साथ रखने की अनुमति नहीं होगी। आप उसे कहाँ है, प्रॉपर जो जगह है वहां पर आप जमा रखेंगे, वहां से आपको ड्यूटी के दौरान मिलेगी, फिर आप जमा करेंगे। लेकिन कुछ जगहों पर जैसे कि आप टेम्पोररी ड्यूटी पर लगे हैं, इलेक्शन ड्यूटी में लगे हैं, और भी कुछ स्पेशल ड्यूटीज है, वहां पर अगर आपका डिप्लॉयमेंट हुआ है तो उस डिप्लॉयमेंट में आप अपने वेपन को अपने पास रखेंगे या उसकी सिक्योरिटी और सेफ्टी का पूरा जिम्मेदार जिम्मेदाराना हक आपके ऊपर होगा। छुट्टी के दौरान आपको किसी भी प्रकार से जो है साज सज्जा का उपयोग करने से मना किया गया है। इसमें आपको किसी भी प्रकार का जो है हथियार, आर्म्स और साज सज्जा जो है नहीं दिया जाएगा। तो हम लोगों ने ये देखा नियम 127 के बारे में। अब आते हैं नियम 128, स्थानांतरण के कारण वर्दी का निपटान। अब क्या है, मान लीजिए आपका ट्रांसफर हो गया, disposal of uniform due to transfer. आपका क्या हुआ, ट्रांसफर हो गया। ट्रांसफर होने के बाद इसमें ये चीज नहीं है कि आपका यूनिफॉर्म नहीं, इसमें ट्रांसफर के कारण क्या है, कुछ स्पेशल चीजें आपको दी गई है। जैसे RPSF में जब काम करते हैं तो आप वहां पर कुछ स्पेशल ऑर्नामेंट्स, कुछ और भी चीजें जो है उनको वर्दी के साथ लगाने के लिए दी जाती हैं। तो अगर आप उस डिवीजन से ट्रांसफर हो रहे हैं तो आपको क्वार्टर मास्टर में वो सारी साज सज्जाएं जमा करनी होगी जब आपका ट्रांसफर होगा। और आगे जहां पर आपकी पोस्टिंग होगी, अगर वैसे जगहों पर आपकी पोस्टिंग होती है तो वह डिवीजन या जोन आपको उसे इशू कर देगा। तो ये चीजें यहाँ पर है, disposal of uniform due transfer, transfer के ड्यू। चलते हैं, एक स्लाइड और है, उसके बाद आज का लेक्चर यहीं पर हम रोकेंगे। तो वो है नियम 129, 30 और 31 को देख लेते हैं। नियम 129 कहता है disposal of uniform due to dismissal, discharge ETC। अब या तो आप डिसमिस कर दिए गए या डिस्चार्ज सेवा मुक्ति कर दिए गए, तब जो है डिस्पोजल यूनिफॉर्म का कैसे होगा। तो सीधा सा बात है कि आपका यूनिफॉर्म जो है उसे जमा कर लिया जाएगा, जिस अनुसार उसकी लाइफ टाइम है उस अनुसार लाइफ के अनुसार उसे डिपॉजिट किया जाएगा और उन सारी चीज़ों का जो है मेंटेनेंस और उसका रिकॉर्ड जो है जहां जमा करेंगे क्वार्टर मास्टर में, वहां पर जो है उसको रखा जाएगा। एंड 130 कहता है resuming of uniform article on ceasing to be enrolled member of the force. अभ्यावेशित बल सदस्य न रहने पर वर्दी की वस्तुओं को पुनः प्राप्त करना। मतलब कि जब आप अभ्यावेशित बल सदस्य नहीं रहते हैं, मतलब आप सस्पेंशन में हैं, आप सस्पेंशन में हैं तो भी क्या है, आपकी वर्दी जो है जमा कर ली जाएगी, ऑर्नामेंट्स वगैरह जमा करने का नियम है। और ये कहा जाता है कि अगर आप 3 महीने से ज़्यादा सस्पेंशन में रहते हैं, तुरंत नहीं जमा होता है, 3 महीने से ज़्यादा आपका सस्पेंशन ऑर्डर रहता है तो आपकी सारी चीज़ें जो है आपका पोस्ट जहाँ पर आपकी पोस्टिंग है वहाँ पर जमा हो जाएगी। और अगर वो 4 महीने या उससे अबव हो जाता है तो वो सारी चीज़ें आपकी कहाँ, क्वार्टर मास्टर में जमा हो जाएगी। लेकिन जब आपका जो है सस्पेंशन रिवोक होता है तो वो सारे सामान साज सज्जा आपको पुनः प्राप्त पुनः प्राप्त करेंगे। वही चीज यहाँ पर लिखा गया है, resuming of uniform articles on ceasing to be enrolled member of the force. And at last जो रूल 131 बताता है, retention of article of uniform on retirement. अगर आप सही सलामत अच्छे से नौकरी पूरी कर लेते हैं और रिटेंशन आप जो है सेवानिवृत्ति आपकी होती है, रिटायरमेंट होता है, सुपरनुएशन होता है, तो उसके बाद आपकी वर्दी के साथ सज्जा और आर्टिकल्स जमा नहीं किए जाते हैं, उसे आप अपने पास ही रखेंगे। ये कहता है सेवानिवृत्ति पर वर्दी की वस्तुओं को रखे रहना। तो ये हम लोगों ने पढ़ा आज अध्याय 9 और 10 को अच्छे से डिस्कस किया। अगर आपको ये पूरी तरीके से समझ में आ गया हो तो आप मुझे कंफर्म करें कमेंट करके। Very good. महिला बल सदस्य लिपस्टिक व नेल पॉलिश लगाएगी कि नहीं? लिपस्टिक और नेल पॉलिश जो है लगाने का नियम है, लेकिन वो डार्क कलर का जो है लिपस्टिक और नेल पॉलिश का प्रयोग नहीं करेंगी, वो हमेशा ही लाइट कलर का प्रयोग करेंगी। आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए आप उस नियम को अच्छे से पढ़ लें पीडीएफ डाउनलोड करके। Very good. 130 को दोबारा बताएं सर। 130 में कुछ नहीं है। अगर आप सस्पेंड हो जाते हैं तो सस्पेंशन के 3 महीने तक आपका सस्पेंशन अगर रहता है, 3 महीने तक आप सस्पेंशन में रहते हैं और 3 महीने के बाद क्या होगा, 3 महीने से ज़्यादा होने पर आपकी जो भी साज सज्जा की सामान है उसे जो है क्या करेंगे हम लोग, उसे हम पोस्ट कमांडर जो है जहां पर आपकी पोस्टिंग है या यूनिट कमांडर उसे जमा कर लेगा। अगर आपका सस्पेंशन और ज़्यादा दिन तक होता है, 4 या 6 महीने तक हो जाता है, तो वो क्वार्टर मास्टर में जा करके चला जाता है। सर नेम प्लेट का साइज क्या है? आप बैक करके देख लीजिए, वहां पर लिखा हुआ है, लेकिन ये सवाल कभी पूछा नहीं जाएगा। Very good. तो ये हम लोगों ने देखा नियम 130 में, जिसमें सस्पेंशन के कारण आपका सामान जो है जब्त होता है उसके बारे में लिखा है। सीता कुमारी, आप RPF वाले हो सर? ऑब्वियसली आपको डिस्कशन से समझ आना चाहिए, ये कॉमन सेंस की चीजें हैं। सर डेली 8 बजे क्लास होती है क्या? डेली 8 बजे नहीं, आज 8 बजे ली गई है, बहुत लोगों का रिक्वेस्ट था उस कारण से ली गई है। अगर यह टाइम सुटेबल होता है सभी के लिए तो आप सभी के लिए इसी समय क्लास लिया जाएगा। 123 रिपीट सर, 123 को आप दोबारा रमेश जी सुन लें, क्योंकि 123 के क्लॉज से सवाल आएंगे, वहाँ बड़ी बखूबी से मैंने समझा दिया है, क्योंकि छवो क्लॉज फिर से डिटेल करने पर फिर से 20 मिनट क्लास और बढ़ जाएगी, आप उसे दोबारा सुन लीजिएगा। स्टैंडिंग ऑर्डर 4 में डिटेल है, स्टैंडिंग ऑर्डर 4 में डिटेल है। अच्छा, वेरी गुड पप्पू मेहता, आप उनके जवाब दे रहे हैं, वेरी गुड। आरपीएसएफ के मिनिस्ट्रियल में बैठने के लिए सर्विस कितना होना चाहिए? सेम सर्विस है उसमें भी। वेरी गुड, टाइम ये सही है sir, very good. Sita Kumari okay ठीक है, केपी भारती एस, चलिए बहुत बढ़िया, आप लोगों को समझ में आ गया है तो अब आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाइए। Very good.
वेरी गुड यूझा, वेरी गुड। 5 साल RPSF के लिए है, बहुत अच्छे। कोई बल सदस्य सर्विस में मृत्यु हो जाने पर वर्दी का क्या होगा? उनकी वर्दी नहीं ली जाएगी, आप ध्यान रखिए, उनकी वर्दी उन्हीं के पास, उन्हीं के परिवार वालों के पास रहती है। नीतू सिंह सर जय हिंद, वेरी गुड, जय हिंद। यह तो सर आप 129 के बारे में बताए हैं सर, मैं 119 देरी से आया सर, आप फिर से देख लीजिए राठौड़, वीडियो आपको फिर से मिल जाएगा, क्लास खत्म होने के बाद फिर से अपलोड हो जाता है, आप इसे आराम से देख सकते हैं। अभी वर्दी इशू नहीं होती है तो रूल 125, 29 और 130 इम्पोर्टेंट है, बिल्कुल इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वर्दी इशू नहीं होती है लेकिन वर्दी आप सिलाते तो हैं, इसलिए इम्पोर्टेंट है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सर पुराने टाइम 9:30 PM पर क्लास शुरू करें। अब ये कॉन्फ्लिक्ट आप लोगों के बीच रहेगा तो मुझे जिस समय सुविधा लगेगी मैं अपने सुविधा अनुसार क्लास लूंगा। चलिए, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अभी वर्दी इशू नहीं हो रही है। चलिए सारे लोग कर लिए हैं। चलिए अब फटाफट हम लोग चलते हैं ऑब्जेक्टिव सवाल पर। तो आपके पास 4 ऑब्जेक्टिव सवाल रखे गए हैं। पहला ऑब्जेक्टिव सवाल है लोकेशन और barrack and other accommodation is mentioned in which rule. किस नियम में लोकेशन और बैरक एंड अदर एकोमोडेशन के बारे में बताया गया है? क्या नियम 118, 119, 120 या 121? सही उत्तर को कमेंट करें। Very good. RPF में कुल 280 रूल है। कल का वीडियो नहीं मिल रहा है, कम्युनिटी टैब पर आप देखें मिल रहा है, कम्युनिटी टैब पर मिलेगा आपको वीडियो कल का। सर आपकी पेड क्लास भी होती है क्या? पेड क्लास मेरी नहीं है, यूट्यूब का जो सर्विस है उस पर आप 199 से ज्वाइन हो तब जाके वहाँ पर कुछ लाइव चीज़ें की जाती हैं, कुछ पर्सनल डिस्कशन वहाँ पर होता है। वेरी गुड, 199, 119, very good. ये 118 कौन दे रहा है जवाब? 118 कौन दे रहा है जवाब? लोकेशन और barrack and other accommodation in is mentioned in which rule. चलिए आप लोग ध्यान से लेक्चर को सुनिए, लेक्चर को ध्यान से सुनिए। वेरी गुड, वेरी गुड। आप लोग फिर से देखें, जिनको भी डाउट हो रहा है 118 वाले के लिए, तो उनके लिए मैं दिखा दे रहा हूं कि आपका उत्तर कैसे गलत है। आप इस स्लाइड को देखिए, इसमें 119 नियम में लिखा है लोकेशन और बैरक एंड अदर एकोमोडेशन। तो इस कारण आप जो है इन चीज़ों का ध्यान रखिए। आपके सामने अभी ये चीज़ें गुजरी है और आप इसे गलत कर रहे हैं, कैसे काम चलेगा इसे।
वेरी गुड, जितने भी लोगों का 119 आंसर है वो बहुत सही, जिनका 118 है क्लास को ध्यान से देखें। चलते हैं दूसरे सवाल पर। Under which rule paan and smoking is prohibited in uniform? किस नियम के तहत वर्दी में पान और धूम्रपान को वर्जित किया गया है? क्या नियम 123 का 1, 123 का 2, 123 का 3 या 123 का क्लॉज 4? फटाफट कमेंट करें इसका उत्तर क्या सही होगा। चलिए बहुत अच्छे, 123 का 2 जो लोग जवाब दे रहे हैं बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत सुंदर। आप लोग जो है इन चीजों का ध्यान रखिए। अमरेंद्र कुमार 223 का 2 क्या है? 123 होगा, आप टाइपिंग मिस्टेक कर रहे हैं। चलिए आप इसे नहीं कर सकते तो ABCD में कमेंट करें, पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, आप ABCD option से कमेंट करें, सही हो जाएगा। Very good, very good, very good, very good, सभी लोग ठीक जवाब दे रहे हैं। अब मैं चलूंगा अगले सवाल पर। तीसरा और चौथा सवाल आपको दिख रहा होगा। तीसरा सवाल आपके लिए है, under which rule unauthorized ornaments or emblem, sign or mark is prohibited with the uniform? किस नियम के में अनाधिकृत आभूषण या प्रतीक, चिन्ह या चिन्ह वर्दी के साथ पहनना वर्जित किया गया है? क्या इसका 123 का 1, 2, 3 या 4 किसमें बताया गया है? वेरी गुड, आप अनाधिकृत वाला देखिए किसमें बताया गया है, आप उन चीजों को देखिए। वेरी गुड, तीसरे क्वेश्चन का जवाब डी। वेरी गुड, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। This time is very comfortable. आप लोग टाइम के बारे में चिंता ना करें, मुझे जिस समय कंफर्टेबल होगा मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा, आप कंफर्ट होंगे और आप आसानी से उस समय जुड़ जाएंगे, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेज में कोई बहुत ज़्यादा जुद्दोजहद की ज़रूरत नहीं है। आपके पास मोबाइल है, आप कहीं पर भी हैं, नेट कनेक्शन है, आप आसानी से अटेंड कर सकते हैं। इसमें टाइमिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। वेरी गुड, ये असलम खान 125 आंसर दे रहे हैं, आप किस किस से किस सवाल का? चलिए 123 का 4, बहुत अच्छे, सारे लोग सही दे रहे हैं। और अंतिम सवाल देखते हैं हम लोग, under which rule scale of uniform is described? किस नियम में जो है, किस नियम में स्केल ऑफ यूनिफॉर्म वर्दी का मापमान जो है वो वर्णित है? क्या 123, 124, 125 या 126? अंतिम सवाल का उत्तर दें। अंतिम सवाल जो चौथा सवाल है, चौथे का सी 125। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छे, सारे लोग अच्छे अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड।
Very good, very good. ये 123 का 2 आप किसका आंसर दे रहे हैं? क्वेश्चन नंबर 4 का सी, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। असलम खान 4 का very good, Yuja very good, very good, very good, बहुत अच्छे। तो आशा करता हूं कि आपको यह क्लास अच्छी लगी होगी। आपके जो भी क्यूरीज हैं आप कमेंट कर सकते हैं, तो उस कमेंट को मैं बाद में देख करके सॉल्यूशन करने की कोशिश करूंगा। तो आज के वीडियो को अब हम लोग यहीं विराम देंगे। चलेंगे अब अगले स्लाइड पर, जिसमें कि आपसे मैं अलविदा लूंगा और आज के क्लास को यहीं पर समाप्त करूंगा। आपका और मेरा साथ जीतने के लिए काफ़ी ज़रूरी है। जो भी लोग मेरे साथ जुड़े हैं उनमें यह जुनून है कि उन्हें जीतना है। इस कारण से आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया, क्योंकि आप हैं तभी यह RPF LDC परिवार है। अंत में आप सभी का thanks for watching this video.